हेल्लो एव्रिवान मेरा नाम है सोपनिल और आप देख रहे हैं प्रेडियट या पावर हाउस ऑप सोब्सवान में अब्धीन आज का जो वीडियो है वह टोटल ही होने वाला नोस के ऊपर शोविल नौस चाटफिष्टी अवह बहुत सारी बेडी इस आती है बट आज जो मैं वेराइटी के बारे में बात करने वाला हूं डाट तेकर शोविल नोस काटफिष्ट डिच इ ए टू जड पूरी इंफॉरमेशन दोंगा उसके बारे में कि यह मिलती कित्ते की है क्या साइस की ती मेरा क्या experience रहा है मैंने क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है उनको कैसे रखना चाहिए उनके अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो तुरंट उसे लाइक कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिए और अगर आप लोगोंने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तुरंट सब्सक्राइब भी कर दीजिए और वो बेल आकन को हिट कर दीजिए ताकि आगे चलते हैं और वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंस आज का एपिसोड शुरू करने से पहले या फिर में एरिया में जाने से पहले में आपना एक experience share करना चाहूंगा उसके पहले शुरुवात ऐसे करते हैं कि जब मेरे पास एक्टम छोटा था मतलब लगबग वो हाडली रहा होगा वो दो feet by 1 एक feet by 1 feet का मतलब 2 by 1 by 1 का टांग था उसमें उस वक्त मेरे पास और यह मैं बात कर रहा हूं करीबबन 17,16,17 साल पहले की बात कर रहा हूंगा अगो यह सिक्स्टीन, 17 यह था पहले की बात कर रहा हूंग है तो उसमें कहा था कि मेरी एक जो कॉजन, एलडर सिस्टर है तो उन्हों ने उस समय में मेरा बर्टे की दिन मुझे पूछा कि भाही तुझे क्या गिफ्ट चाहिए करके आई सेट कि मुझे अगर कोई फिश गिफ्ट कर दो तो I would be very very happy so उन्हें ने बला चल ठीक है चलते हैं so उस ताइम पर मैं गया था मेरे एक बोल सकते हैं कि मेरे सिटी का सबसे बड़ा फिश शॉप है वो उसका नाम है असीम्स एक्वेरियम और जो की धरमपेट में लोकेटेड है और इसके बारे में मैं नेगेटिव या पॉजिटिव फिटबाक नहीं दे रहा हूं मेरा जो एक्सपीरेंस रहा है मैं उसके वो ही शेर करना आ ला हूं सो नो अफेंस अगर जो भी कोई असीम भाई को ऐसा कुछ डेटिव भाई में नहीं है असीम भाई को फुल मैं भी सपोर्ट करता हूं उनका इतना बड़ा इंफ्रस्ट्रक्चर है देखा जाए तो नकपूर ऐसी सिटी में और इंक्रेडिबल मतलब एक्सिलेंट इंफ्रस इंफ्रस्ट्रक्चर है उनके पास में तो उस वक्त मैं वहां उनको लेके गया मेरी सिस्टर को तो उनका पूरा मैंने गालरी गुमा कि यह क्या है क्या है क्या है मेरी एक जगा आक्या टक दी तो वो थी टाइगर शौवलोंस के उपर येस उतने साल पहले भी वह चीज मिल तो एक पर प्चार पर्चार णड़ी मेरी पास उसका एक भी खोटो यह मैं कुछ भी नहीं है वहे ४ास में इसमか मैं मेरी क्या कि भी आम साल पहले मैंने मेरा फर्स्ट्र ऑ्यर शौवलों मेना पर्चार पर्चार थह यह वो और वह बंदे आनने पूछा था कि यह से पाल उसने मुझे उस वक्त मिल्फ गाइड किया और उन्होंने बोला कि ये फिश पर फीड़ेड़ है और बाकी सब चीजे जो उनको अपना प्रोड़क्ट सेल करने के लिए चाहिए रहता है तो उसके बाद बात ऐसा हुआ है कि उस समय जो वह बिश्ट था वह अप्रोक्सिमेट 5.5 इंचेस का पैर था और उस समय उन्होंने मुझे 1100 का दिया था मतला 1100 रुपे का उन्होंने मुझे पैर दिया था उस वक्त की बात है और उतना रेट तो आज की डेट में चल रहा है मतलब अल्मोस्ट 16-17 बात वह रेट आज के डेट पे चल रहा है तो पता नहीं वह एक तो प्राइस के बार में बोलूगा ने और एज अगिफ था वो मेरे दीजी ने में को पर्चेस कर कि दिया था अब उसके बात वाद रहा है तो आज करके बहुत खुशी खुशी मोर्से में घर लाया उसको मने अपने टांक में रखने के बाद मैं अच्छी से मतलब जैसे नोमली मेरे पार जारी बाकी की जितनी भी फीशे स्थी उतके साथ मैं उसको रखना प्रपर्ली एकलमेट तेम मेरे पास कभी थर्ड दे एक फिश मर गई और फिफ्ट दे दूसरी फिश मा गई और आए वस सो साइड कि मैं क्या बाता सुकू मतलब मुझे उस वग्त भी कुछ उतना में को पता नहीं था मैं बहुत धूंड रहा तो इसके वारे में कुछ भी ज्यादा पता नहीं था मेरे उस समय ज्यादा फ्रेंड्स भी नहीं थे मतलब इसके पहले मैंने मतलब उस समय के बाद मैंने अभी कुछ सालों पहले मैंने रखा था करीबन 6-7 साल पहले मैंने वापस पर्चेस किया तो जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास यह हाइब्रीड टाइगर शॉविल लोस था रेटेल कैटफिश एंड टाइगर शॉविल लोस का हाइब्रीड है यह मैंने पर्चेस किया था यह मेरे दो फ्रेंड्स ने लाके दिया था यह मुझे उन्होंने लाके दिया था था थाउजन रूपीज पैर और इनका साइज था अप्रॉक्सिमेट फोर इंचेस के अ आपको तो उस समय उन्होंने लाके दिया तो अब यह जो फिश है यह भी मतलब है यह मेरे पास काफी जबर्दस तरीके से स्पीड में बढ़ हुए इनको मुझे टांक में सेट करना या उनको फीड में लाना उनको क्या चाहिए बाकि सब चीज मुझे बिल्कुल भी कि उनको डायेट में नॉन्वेच मेती डायेट रहता है जिसे लिए मौंस्टर कैटफिश या मौंस्टर वारेटी की जिए फिश होते हैं मेती डायेट इस इंपोर्डन तिंग तो! वह था कि वहाथ अच्छी से शद हो चुके थे तो! अब वह होने केबाद मतलब मेरे पाद मैंने चारी इंस के आछ dip अब चारेंच होने के बाद मैंने जब उसको मैं पाला अच्छी से रखा सब कुछ किया देन उसके बाद मेरे घर का रेनोवेशन का टाइम चालो हुआ तो उस समय मुझे उन दोनों को मुदलब मेरे टांक अल्डीडी मैंने मेरा ओलिवर उस समय जो मेरे पास हाई बैक ता व वाला उसकी एक आई नहीं थी और बट रही एपसलूटली फाइन बहुत अच्छी से खाना का था थोड़ी से थोड़ी सी हाला कि गाट फिश्टी आई साइज बहुत बहुत जादा कमजोर होती है बट उनके विसकर से वह पता लगाते कि वह कैसे पीड है कहां पीड है कैस मैंने फ्रेंड के आई शिफ्ट करा और वह एक्षुली जो टाइम था वो जो डिवरेशन था वो एक विंटर डिवरेशन था एंड अनफॉर्टुनेटली आफ्टर फ्यू देज मैने वह फ्रेंड को कॉल आया कि भई सारी की सारी तुमारे जित्ती भी गाट फिश्टी सा मैंने उनको चार इंच में लाया था वो करीबन दस साढ़े दस गयारह इंच के बड़े हो चुके थे उस वक्त तर सो रिली वेरी वेरी साइड की अब क्या करू क्या करू करते वह तो उसके बाद मैंने सोचा कि नहीं अब ये फिश्कों मैं तभ ही लगा जब मेरे पास मैं कुछ अच्छा सेटप राएगा और मैं उसे अच्छी से पाल पहूं तो देन उसके बाद मैंने अभी कुछ समय पहले मताब कुछ महीने पहले मेरे एक फ्रेंड है तो उन्होंने मुझे टाइगर शॉवन लोज उन्होंने मुझे डोनेट किया कि वह बंदा बाहर जा रहा तह कहीं तो थो दहीं से गैसे जिससे मैं पाऊन किलर मैंने उससे रिटन लिया था थै उसी से में लिया तो वह बंदी ने कुछ सब्같व बाहर जारा हूँ मैं उसको नहीं रख पाऊंगा उस पर धहन नहीं दे पाएंगे तो उस समय मेरे पास मेरा जो DIY थांग के थर्मकॉल टांग वो उस समय खाली था जैसे आप देख सकते हैं कि उस समय का फोटो है तो मैंने उसको उसने मुझे डोनेट किया तो वो नहीं हर तो अब आते हैं रियल उसके उपर की अक्चुल चीज की उसका क्या साइज है क्या है कित्ता है बाखी के सारी इंफॉमेशन जो मेरे एक्स्पीरेंस के रिगार्डिंग है और ये वीडियो अचली बहुत जादा रिक रिकमेंडेट था मुझे टाफी लोगों ने बोला कि तो आप ये टाइगर शौविल नोस की ऊपर आप वीडियो बनाई है बट वह मेरे पॉसिबल नहीं हो पाएंगे कि उस समय तक कि मैंने मतलब रिसेंट क्या बहुत सकते है रिसेंट एक्सपीरेंस नहीं लिया था मुले तो अब एक्सपीरेंस आचुका है मुझे थोड़ा बहुत मतलब पहले का भी था और अभी का भी है तो आप लोग को इतना तो डिलिवर कर पाऊ कि आप लोग डिफिनेटल एक हिल्दी टाइगर शौविल नोस आप रख सकें पाल सकें बेबी साइज से सबसे पहली चीज टाइगर शौविल नोस आपको मार्केट में कौन से प्रिटी कॉमन विच इस नोन अस टाइगर शौविल नोस जो मेरे पास में है और टाइगर शौविल नोस से मिलता जूलता एक और शौविल नोस आता है तो अब जैसे मैं साइस के बारे पर बताओ आपको कि जो टाइगर शौविल नोस है टाइगर शौविल नोस आराम से मतलब तीन फीट सवा तीन फीट डोमेस्टिक में पहुँच जाता है और अगर वाहिल की बात किया जया तो बाकि आप गूगल कर सकते हैं यस आपको रियालिटी की बात बताओंगा बाकि जो चीजे जो है व क्या था क्या चीज है इतनी रेर है वो मिलती नहीं है और उसके बाद मैं वो एक बंदे को सेल आउट कर दिया और उसके बाद मैं अभी तक धूंडी रहा हूं पस्ता रहा हूं उस चीज को कि भही वो क्यू मैंने दे दिया कि पी स्पॉर्टेड शौविल नोस मार्केट मे देखने मिलता ही नहीं है और उसका भी मेरो बहुत ज्यादा अच्छा एक्स्पीरेंस था तो लेट्स कम बाक तो में इन्फोर्मेशन वाला पार्ट तो उस मैंसा है कि जैसे डोमेस्टिक मैं करें सावा तीन फीट तक बढ़ा होता है तो जो स्पॉर्टेड वाला है वो आ उसका फुल पोटेंशल क्या है तो कितनी बड़ी सपेस लग सकती है तो उसके बारे मा कुतनी बड़ी ज्ञदा दोंग है उतना बहतर रहे है तो अगर बड़ाल भीश देखना और मैं जो बड़े जो पीज है ताइकर शॉवल नोस का मैं बहुत बड़ा फाइन हूँ वह है सत्रजीद भाई के पास में जो ताइकर शॉवल नोस है यहां रिली इन लव विट इस शॉवल नोस है बहुत जादा खुबसूरत है बहुत जादा मतलब अच्छा कासा बल्की है अच्छा कासा साइज है और बहुत सुंदर है यहां शायद इंडिया में इतना बड़ा पीस नहीं होगा किसी के पास अगर ऐसी कुछ बात है तो हम रिली वेरी हापी कि मैं किसी एक से से टच में आया हूँ कि उसके पास उतना बड़ा पीस है अब मैं अपने बारें बताता हूं कि अब रही बात बात बताते हैं जैसे मैं आपको नाम बता दिया वेरेटी कौन से अविलिबल होती है और अब चलिए मैं अभी प्राइस के बारे बताता हूं अभी ऐसे प्राइस जो है मार्केट में जो प्राइस चल रहा है ताइगर शोविल्लोस का दाट इस अप्रॉक्सिमेट मातलब 350 255 50000 की बीच में करता है अ यह साहद हो से प्राइस बताल जो रहा है už सो यह वे प्राइस के बारे मैं हो गया तो अब आते है पर जैसे मैंने स्टाइटिंग में आपको बता है कि monster variety catfish monster बारीटी की जितने भी fishes होते हैं वह meaty diet पर होते हैं and especially catfishes जो होते हैं वो meaty diet he 99.99% meaty diet ही prefer करते हैं so yes meaty diet में उनको कुछ भी चलेगा कुछ भी मतलब literal sense में कुछ भी मतलब live से लेकर फिश फिलिट से लेकर प्रॉण से लेकर चिकन लिवर से लेकर चिकन के पीसे से लेकर गोट हार्ट से लेकर इच एन एवरिधिंग मतलब कुछ भी खा लेंगे वह तो फूड का तो कता ही प्रॉबलम नहीं है फूड रेंज अच्छा खासा है और येस पलेट ट्रेन होते हैं हो सकते हैं बट आए डोंट फील कि उन्हें पहले ट्रेन करना सही है क्योंकि शेर को अगर आप रेगुलर घास खिलाओगे तो आगे क्या वन्ने वाला है एंड रिजल्ट आप लोग को पता ही है सो वो चीज नहीं बोलूँगा मैं तो अब रही बात उसके ग्रोथ रेट क तो ग्रोथ रेट के बारे में यह बोलना चाहूंगा कि ग्रोथ रेट मुझे परस्नली पहले और आज की डेट में जो मिला है वह करीबन देड़ से दो इंच पर मंथ अच्छा खासा ग्रोथ रेट मिला है मुझे अभी जो मेरे पास जो पीस है वह अभी सब बढ़िया है अब रही बढ़ टांक मेट्स की तो टांक मेट्स के बारे मैं यह बोलना चाहूंगा कि मॉंस्टर वेरेटी की जो जितने भी फिशेस उनको मॉंस्टर वेरेटी के साथ रखना बहतर है क्योंकि अग्रेशन लेवल वो मेंटेन हो जाता है मैं इंडेप्ट में नहीं जाओंगा यह जाम क्रिस और शॉर्ट म लगबग सेम ही हो यह उननीस-बीस का फरोखो उससे अधा डिफरेंट्स नहीं होना चिये और ब्लस अग्रेशन लेवल और अग्रेशन लेवल उनको सेव देख के मतलब आप बहुत मतलब अग्रेसिव कोई सिक्लेट अगर उसके रख जिया तो डेफिनेटली मतलब कुछ सकते हैं हरी चीज मतलब हर चीज में मतलब घ्र लेकर रीमा-कैट्फिश से लेकर पंगेशस शॉविलनोज काटफिश हाइब। थे लेकर शॉटबडी पंगेशस अल्बाइनो है वह है और पाकी की जो फिशस है मतलब सभी है उसके जाथ मैं और जितने जार्टीनी अर्व मेरे पास में गोल्डन पर्व और यह सब अर्वाना मतलब यह जित्री फिश सब्सके सब एकी रेट में ग्रोव करना आली फिश है इसलिए मुझे परिस्नली कोई प्रॉल्लम नहीं आ रहा है सबका डायेट भी एक ही है और सबी मीटी डायेट वाले फिश है और तो यह था ड पर करता हो कि बेर बोटम ठाइब बट अजाओंगा कि अब जितने भी कैटक इससस होते हैं वह नोक्टार एंलों होते हैं तो यह टाइगर शोंवेलों भी नॉक्टार ना केट फिश है रात को यह अंधेरे में बहुत शाथ अधे अपता हो जाता है बाकि लाइट के टाइ वह बैठे रहेगा एक ही जगह जादा मुवमेंट नहीं दिखाएगा बट जैसे ही अंधेरा हुआ या रात हुई तो उनका मुवमेंट जबर्दस तरीकासे बढ़ जाता है और वह हंटिंग में निकल जाते हैं तो उसमें ऐसा है कि आप लोग उसके एन्वार्मेंट के स्ट्रॉंगली मूव करें तो मूव ना हो पत्तर वरना उसी के उपर गिर जाएगा तो वह भी ना हो और साथी साथ में जो उसको डार्क एन्वार्मेंट से रहेगा तो आप अगर उसको फुल टैंक को सिर्फ फ्रंट विंडो छोड़के पूरा टैंक ब्लाक विनाईल से क से लिए मैं एक चीज बोलना चाहूंगा और यह जो चीज है यह सारी कैट फिश के लिए मैं पर्सनली फॉलो करता हूं तो वह चीज यह है कि डिम लाइट दीजिए लाइट दीजिए मा मना नहीं कर रहा हूं पर लाइट एकदम डिम होना चीए और टैंक के कोई भी एक प आपकी जितने भी कैट फिश हैं या तो आप जैसे टेल पकड़ लीजिए या फिर यह टाइकर शोवे नोस पकड़ लीजिए यह तो यही बात थी तो आज का एपिसओर यहां यहां पर एंड करते हैं I hope कि आपको जो मैंने information दी है वो useful लगी है मेरा personal experience है plus minus हो सकता है और बस so thank you everyone for watching this and supporting supporting me और तुशे लिए आज के एपिसओर यहां खतम करते हो so thank you everyone